Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं rashmisachan और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ।
Paneer Makhani बनाने के लिए दोस्तों सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे और उसे गैस पर चढ़ा लेंगे। आप इसे किसी गहरे तले के पैन में भी बना सकते हैं। तो अब हम इसमें सबसे पहले तो पानी ऐड करेंगे। तो पानी यहाँ पर डाल रही हूँ हंड्रेड एम एल के अप्रॉक्स। आप एक ग्लास भी ले सकते हैं। पानी को बाद में ज़्यादा बॉईल कर दीजिए, पका दीजिए तो पानी पक जाता है। अब हम यहाँ डालेंगे कटे हुए टमाटर। तो paneer makhani बनाने में हमें टमाटर की ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो मैं यहाँ पर चार बड़े-बड़े साइज़ के टमाटर ले रही हूँ। और टमाटर यहाँ पर आपको लेना है दोस्तों जो कम खट्टा वाला होता है, यानी कि जिसमें जूस कम और पल्प ज़्यादा होता है, तो वो वाला आपको टमाटर जो है लेना है। अगर ये वो वाला टमाटर नहीं है तो फिर आप कोई भी रेगुलर टमाटर ले सकते हैं। इसी के साथ साथ इसमें बस एक प्याज जाएगा। चार बड़े हमने टमाटर लिए हैं और एक बड़े साइज़ का प्याज जिसे मोटा-मोटा ही काट लिया है। इसी के साथ साथ हम डाल देंगे दो हरी मिर्च, बस तोड़ करके रफली, और एक से डेढ़ इंच के लगभग अदरक का टुकड़ा डाल देना है। चार से पाँच लहसुन छील करके कलियां डाल देनी है। आठ से दस आपको डाल देना है काजू इसमें। और इसी के साथ साथ हम डालेंगे इसमें कुछ खड़े मसाले, जैसे कि दालचीनी के एक दो टुकड़े डाल दीजिए और एक दो तेज़पत्ता डाल दीजिए। साथ ही साथ एक काली वाली इलायची डाल दीजिए और डाल दीजिए दो हरी वाली इलायची, या फिर जिसे छोटी इलायची भी बोलते हैं। और इसी के साथ साथ हम लौंग भी डाल लेते हैं। चार से पाँच लौंग हमने यहाँ पर डाल ली है। और डाल देते हैं एक बड़ा टुकड़ा बटर का, क्योंकि paneer makhani है तो हम यहाँ बटर डाल रहे हैं। साथ ही साथ डालेंगे कश्मीरी चिली पाउडर, जिससे कि बढ़िया paneer makhani का एक कलर आता है। तो ये मिर्च तीखी कम होती है, कलर अच्छा आता है, इसलिए डाला है। और इसी के साथ साथ यहाँ हम नमक भी डाल लेंगे। तो इतनी सारी चीज़ें आपको डायरेक्टली कढ़ाई में यानी पानी में डालनी है। बस इसके बाद हम इसे एक अच्छा सा मिक्स दे देते हैं, जिससे जो नमक और हमने मिर्च डाली है वो मिक्स हो जाए बस। तो ये काम आप इसी भगोने में भी कर सकते हैं अलग से, अगर आप बर्तन में करना चाहें तो। और अब बस इसे हमें कुछ भी नहीं करना है, चम्मच से चलाना नहीं है, बस इसे मिक्स करके ढक देना है और लगभग 20 मिनट तक इसे पकने देना है धीमी आंच में। तब तक पकाना है जब तक टमाटर बहुत ही अच्छी तरीके से मैश नहीं हो जाता। बीच-बीच में हम चेक भी कर लेंगे। तो चलिए 20 से 25 मिनट के लगभग हो चुके हैं। अगर आपने टमाटर ज़्यादा लिए हैं, आप पार्टी स्टाइल में बना रहे हैं, ज़्यादा लोगों के लिए बना रहे हैं, तो ये टाइम बढ़ भी सकता है, आपको थोड़ा ज़्यादा टाइम तक टमाटर पकाने पड़ सकते हैं। तो अब यहाँ टमाटर दोस्तों काफ़ी अच्छे तरीके से गल चुके हैं। जो हमने काजू डाला था इसमें काजू भी अच्छे से फूल गया है।
तो बस अब हमें यहाँ पर गैस को बंद कर देना है। जैसे ही टमाटर अच्छी तरीके से कुक हो जाएं यानी पक जाएं तो हमें गैस को बंद कर लेना है। तो बस ये एक बात का ध्यान रखना है कि टमाटर में थोड़ा सा भी चंक्स नहीं रहना चाहिए, उससे टमाटर का जो खट्टापन है वो रह जाता है और जो आपकी paneer makhani है वो थोड़ी खट्टी भी हो सकती है। तो इस बात का आप ध्यान ज़रूर रखिएगा कि टमाटर आपका जो है वो काफ़ी अच्छे से गल जाना चाहिए, साथ ही साथ प्याज भी बहुत ही अच्छी तरीके से गल जाए। तो आपको देखकर ही पता चल रहा होगा कि कितना बढ़िया तरीके से सब कुछ जो है पक गया है। तो पकने के बाद में गैस को हमें बंद कर देना है। बंद करके हम इससे कुछ चीज़ें निकाल देंगे, जैसे कि तेज़ पत्ता हो गया, दालचीनी हो गई और बड़ी वाली इलायची। ये पीसने में प्रॉब्लम करती हैं, पीसेंगी नहीं अच्छे से, इसलिए हमें निकाल देना है। साथ ही साथ इतनी देर से ये मसाला उबल रहा था तो जो भी ये सारी चीज़ें हैं इनका जो अरोमा है वो आ चुका है हमारे इस मसाले में, तो हमें ये चीज़ें नहीं चाहिए। अब इसे आप किसी चाहे तो बर्तन में ट्रांसफ़र कर लें या इसी में रखा रहने दीजिए और इसे कम्प्लीटली दोस्तों ठंडा हो जाने दीजिए। पूरी तरह से ठंडा होने के बाद ही हम इसे पीसेंगे और एक बढ़िया सी इसकी प्यूरी बनाएंगे। तो मखनी बनाने में आपको सबसे जो ख़ास ध्यान रखना होता है वो इस प्यूरी का ही रखना होता है, जो हम ग्रेवी के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं पहले से, इसी में पूरी जान है, इसी के ऊपर पूरी रेसिपी हमारी आज की जो है दोस्तों टिकी हुई है। तो ये पार्ट मैंने थोड़ा लंबा किया है क्योंकि यही पार्ट यहाँ पर इम्पोर्टेंट है, इसी को आपको अच्छे से देखना है। अगर आपने गलती से भी इसमें तेज़ पत्ता छोड़ दिया, दालचीनी वगैरह या फिर बड़ी इलायची छोड़ दी तो वो पिसती नहीं है, कट जाती है और आपकी ग्रेवी में बहुत ही अजीब सा लुक आ जाएगा, काली काली दिखने लगेगी वो। तो जो टमाटर का ये मसाला है ये बहुत ही बढ़िया तरीके से ठंडा हो गया है, तो इसे मिक्सी के जार में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। मसाला अगर ज़्यादा है तो बड़े वाले जार में ट्रांसफ़र कर लीजिए, कम है तो छोटे वाले में ट्रांसफ़र कर लीजिए। paneer makhani आप जब भी बनाएं हमेशा ध्यान रखिए आपको टमाटर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है क्योंकि इसमें टमाटर ज़्यादा क्वांटिटी में जाता है। अगर आप ये मसाला गरम-गरम पीस देंगे तो आपकी मिक्सी से बाहर निकल जाएगा। अगर आपने पहले कभी ऐसा किया होगा तो आपको ज़रूर पता होगा। थोड़ा सा बिल्कुल हम पानी डाल लेते हैं और ये जो भी लगा हुआ है कढ़ाई में या बर्तन में इसे हल्का सा हम स्क्रैच कर लेंगे, निकाल लेंगे और इस पानी को भी हम इसी जार में डाल लेंगे। थोड़ी सी इस प्यूरी को पतला ही बनाया जाता है, बहुत ही गाढ़ा नहीं बनाया जाता है, जैसे हम बटर मसाला वगैरह के लिए, paneer butter masala के लिए बनाते हैं उस तरह से नहीं, थोड़ा पतला भी चल रहेगा तो चलेगा। अब हम वापस से वही कढ़ाई लेंगे या फिर कोई दूसरा पैन भी आप ले सकते हैं, गरम करेंगे और इसमें हम कुछ दोबारा से एक से दो चम्मच के लगभग हम तेल या बटर ऐड करेंगे।
तो paneer makhni है तो आप बटर में भी इसे बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर तेल ले लिया है। अब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें हम डाल देंगे एक हरी मिर्च, जिसे मैंने बारीक सॉरी बीच से काट लिया है, स्लिट कर लिया है। अब पनीर के जो पीसेस हैं यानी क्यूब्स हैं और जो भी टुकड़े आपने काट के रखे हुए हैं उन्हें हम इसमें डाल देंगे। गैस की आंच को दोस्तों बिल्कुल धीमा रखना है, क्योंकि तेज़ कर देंगे तो जो पनीर के पीसेस हैं हो सकता है वो चिपक जाएं या फिर उनमें डार्क स्पॉट्स आ जाएं। हमें डार्क स्पॉट्स नहीं चाहिए, बस पनीर को हमें सॉफ्ट करना है। जैसा कि इसका नाम है paneer makhni, तो जो प्यूरी है वो भी बहुत ही सॉफ्ट यानी कि बहुत ही जो है रनी और एकदम वेलोटी टेक्सचर में होनी चाहिए और हमारा जो पनीर है वो भी बिल्कुल वैसा ही होना चाहिए। डीप फ्राई नहीं करना है, इसमें हमें स्पॉट्स नहीं लाने हैं। स्पॉट्स आ जाएंगे तो पनीर जो है वो च्यूई हो जाता है, यानी कि बहुत ही कड़ा हो जाता है। तो बस धीमी आंच में इसे एक मिनट के लिए पनीर को हल्का सा हम चला लेंगे और आप देखेंगे कि पनीर बहुत ही ज़्यादा एकदम मक्खन जैसा मुलायम हो चुका है। तो बस जब पनीर हमारा हो जाएगा तो हम तेल में थोड़ा सा डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। इससे बहुत ही बढ़िया रंगत आएगी जब हम इसमें ग्रेवी पोर करेंगे, मसाला डालेंगे और जेंटली हमें जो है मिक्स कर देना है। तो पनीर यहाँ पर मैंने 300 ग्राम के लगभग लिया हुआ है, बड़े-बड़े टुकड़े लिए हुए हैं, तो आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसमें प्यूरी डाल देंगे। तो आपने देखा कि मैंने पानी डालते हुए इतनी पतली प्यूरी बनाई है, तो आप भी इसी तरह से बनाइएगा, बहुत ज़्यादा थिक मत बनाइएगा। और अब हम बिल्कुल धीमे हल्के हाथों से इसे मिक्स करेंगे। आप देख पा रहे होंगे कश्मीरी चिली पाउडर की वजह से जो रंगत है वो कितनी अच्छी आ रही है। हमने इसमें तेल बटर वगैरह बहुत ही कम इस्तेमाल किया है। अगर आप पार्टी स्टाइल बना रहे हैं और अच्छी खासी क्वांटिटी में तेल या बटर डालेंगे तो इसमें जो रंगत आएगी वो आपको देखते ही बनेगी दोस्तों। लेकिन हमने यहाँ पर थोड़ा इस चीज़ का भी ध्यान रखा है कि हम यहाँ पर तेल या बटर ज़्यादा ना यूज करें। तो अच्छी तरह से मिला दिया है और बस अब हमें इसे पकने देना है। इसमें अभी हम कुछ भी नहीं डालेंगे। इसे अच्छे से हमें उबालना है तब तक जब तक आपको ना लगे कि जो ग्रेवी है वो आपके मनपसंद हो गई है। यानी कि ज़्यादा अगर गाढ़ा बनाना चाहते हैं, गाढ़ी गाढ़ी paneer makhni, तो आप गाढ़ा बना सकते हैं। पतला बनाना है तो आप उस हिसाब से पानी डाल सकते हैं। पाँच से दस मिनट धीमी आंच पे पका लीजिए और ग्रेवी पककर तैयार हो जाती है। अब इसी बीच में हम भुनी हुई कसूरी मेथी डालेंगे। यूजुअली हम कच्ची कसूरी मेथी डाल देते हैं, लेकिन यहाँ पर तवे या पैन में थोड़ा सा इसे भून लेना है। इसके बाद हल्का हल्का क्रश करके हम यहाँ कसूरी मेथी को ऐड कर देंगे इस paneer makhni में अपनी। और बस लास्ट में हमें बिल्कुल कसूरी मेथी ऐड करना है। कसूरी मेथी ऐड करने के बाद में आप बिल्कुल थोड़ा सा ही इसे पकाएं, वो भी धीमी आंच में, आधा एक मिनट मैक्सिमम, उससे ज़्यादा नहीं पकाना है।
दोस्तों डिटेल्ड रेसिपी है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, किसी भी पार्टी के लिए सबसे आसान रेसिपी है ये। गैस को ऑफ़ कर लिया है और ऑफ़ करने के बाद में ही हम इसमें डाल देंगे दो से तीन बड़े चम्मच ताज़ा क्रीम या फिर ज़रूरत के हिसाब से फ्रेश क्रीम हमने यहाँ पर डाली है। ये बाज़ार वाली है अमूल फ्रेश क्रीम, अगर आपके पास ये नहीं है तो आप घर की जो क्रीम होती है, मलाई होती है, उसे फेंट करके मिला सकते हैं। क्रीम डालते ही हमारी paneer makhani में हो जाता है दोस्तों जादू, स्वाद इतना ज़्यादा बढ़ जाता है, लुक बदल जाता है, टेक्सचर बदल जाता है और अरोमा भी बदल जाता है। बहुत ही कमाल की paneer makhani अब की जो है वो तैयार हो चुकी है। पनीर के पीसेस बेहद सॉफ्ट हैं, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है दोस्तों, एक बार ट्राई करके देखिएगा। आज की रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, बाकियों के साथ भी शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा इसी तरह की बढ़िया और आसान रेसिपीज़ के।